हेलो गाइस, नंदलाल भिंडी तोड़ रहे हैं।
इनका
कड़क हो जाती है भिंडी अगर रोज मत तोड़िए तो। ना नंदलाल, कड़क वाली भी तोड़ के ना फेंक दीजिएगा।
एक हम लोग गाँव पर एक नदी है ना।
हाँ, उसमें बह गए।
हम्म, हाँ, नदी में नहीं, घर के पीछे हम लोग के ए, बाढ़ आता है तो पानी लग जाता है।
अच्छा।
अब पानी दक्षिण में जाता है।
अच्छा।
दक्षिण में तो उसी के ये पानी के इसी में वो लोग चले गए जहाज, तो हम भी गए थे, तो उनके बाद से तो बचाया।
हाँ। और कितने थे भाई बहन आपके?
दो ही थे।
दो भाई थे?
हाँ।
और एक बहन?
हाँ।
सब बह गए?
हाँ।
हाय राम, तब तो आपकी मम्मी को कैसा लगा होगा।
<laughs> नहीं, वो भी मर गई थी।
आ
वो भी मर गई थी ये करीब आपके।
छोटे थे सब?
हाँ, इतने इतने।
तब आपके पापा के संग आप रहते थे?
हाँ हाँ, गाँव पर।
अच्छा। Hello guys, welcome to our vlog Meenu 21। और अभी सुबह के साढ़े नौ बज रहे हैं। मैं नहा वहा के रेडी हो गई हूँ, बच्चे भी स्कूल चले गए हैं। आज ना मैं सुबह ये देखिए पूरे गद्दे का मैट्रेस प्रोटेक्टर, सारे चद्दरें वद्दरें सब मैंने धुल के डाली हैं। लाइट ही कट गई तब तक, तो कुछ धुले हैं, कुछ अभी बाद में बारह बजे धुलूँगी। मैं सोची पूजा वूजा कर लूँ क्योंकि फिर ब्रेकफास्ट में लेट हो जाता है। और है ना, आज तो बहुत तैयारियां भी करनी है क्योंकि कल रक्षाबंधन मना रहे हैं। आप लोग बताइएगा आप लोग कब मना रहे हैं। वैसे तो बोल रहे हैं आज ही से चढ़ा है, लेकिन भद्रा नक्षत्र है तो उसमें ना बांधना रा, राखी शुभ नहीं होता है, तो इसीलिए कल सब लोग अर्ली मॉर्निंग सात वात बजे तक ही है, तो जल्दी जल्दी सब लोग राखी बांध लीजिएगा। सभी बहनों को और भाइयों को रक्षाबंधन हार्दिक शुभकामनाएं मेरी तरफ से एडवांस में। तो चलिए मैं ब्रेकफास्ट करती हूँ, फिर बाकी का काम करते हैं। तो गाइज़ ये ना टेबल क्लॉथ जैसे कांच ऊपर लगा हुआ है ना, तो पहले मैं इस पे ना टेबल क्लॉथ बिछाती थी, तो क्या होता था जैसे कुछ भी चाय के स्टेन या कोई भी स्टेन्स इस पे लग जाते थे और फिर वो टेबल क्लॉथ पे ना कितना भी वॉश करिए वो नहीं निकलते हैं। तो फिर मैं ये ना प्लास्टिक कोटेड मतलब कपड़े जैसा ही है, वॉशेबल भी है, ये मैं ले आई थी मतलब अपने लोकल शॉप से ही, तो थोड़ा एक्स्ट्रा ही लाई हूँ। तो मैं वही देख रही हूँ कि इस के ना साइज़ का मैं देख लूँ और फिर कट कर दूँ, और बाकी का उधर जो चेस्ट ऑफ ड्रॉर मेरा रखा है ना उस पर भी मैं बिछा दूँ, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है बच्चे कुछ भी रख देते हैं तो स्टेन पड़ जाता है। इवन बॉटल भी रख दिए ना, कुछ भी रख दिए तो फिर वो टेबल क्लॉथ अगर कॉटन है ना तो उस पे से दाग तो निकलते ही नहीं है। तो इसीलिए मैं ये सोची कि बिछा दूँगी, और अच्छा भी देखने में शाइनी सा है और तुरंत ईजी टू वॉश भी है।
आजकल तो हर चीज़ सब लोग ऐसा सोचते हैं जो मतलब इजी टू मेंटेन हो, क्योंकि गाइस मतलब आजकल की लाइफ में हमें साफ़ सुथरा भी चाहिए और इजी टू मेंटेन भी चाहिए, क्यों तो इसीलिए मैं ये ले आई थी। ये गाइस ना आप लोगों को ईज़िली अपने लोकल शॉप में मिल जाएगा। ये सब चीज़ें ना अगर आप ऑनलाइन लो ना तो हमें ज़्यादा कॉस्टली मिलती हैं, इसलिए ये छोटी मोटी चीज़ें ना हमें लोकल शॉप से ही ले लेनी चाहिए। तो मैं वही मेजर करके इसको काट दी हूँ और इसका जो बचा हुआ पोर्शन है ना थोड़ा मैं एक्स्ट्रा लेके आई थी। ये चेस्ट ऑफ ड्रॉर पे पहले मैं ना उसका बिछाती थी, बनारसी है वो बिछाती थी, तो उस पर भी बहुत जल्दी डस्ट पड़ जाता है और अच्छे से उसको धुल नहीं पाते हैं, ड्राई वॉश होता था, इसलिए मैं इस पे बिछा दी कि ये रोज़ मतलब सूखे कपड़े से भी पोंछ देंगे ना, कितना भी आप गाइस साफ सफाई रखिए लेकिन वो डस्ट ना आ ही जाता है। अगर रोज़ के रोज़ आप डस्टिंग नहीं करो ना तो जब दो दिन पे भी अगर आप ऐसे हाथ लगाओगे ना तो डस्ट दिखने लगता है। तो मैं इसीलिए इन दोनों पे कर दी, क्योंकि आगे का रूम है और खिड़की दरवाजे हमेशा खुले ही रहते हैं गर्मियों में, तो तो वही सब मैं कर रही हूँ। आज शीला थोड़ा लेट कर रही हूँ और मेरा नहाना धोना तो हो गया है गाइज़। और ये देखिए गाइज़ मेरी शादी की फ़ोटो है, वो हम लोग घूमने गए थे वहाँ का। और ये देखिए बिछने पे कितना सुंदर लग रहा है और इजी, मतलब सबसे अच्छी बात तो मुझे लगती है ना कि जो वॉशेबल हो और ईजिली वॉश हो जाए, साफ़ हो जाए, क्योंकि कॉटन पे एक बार जब दाग लग जाते हैं ना तो फिर उनको बिछाने का मन भी नहीं होता है। और इसका कलर भी इतना अच्छा है, शाइनी सा ना, थोड़ा इन्हेंस कर रहा है पूरे मतलब लुक को ही बहुत अच्छा कर रहा है।
Hello guys, welcome to our vlog Meenu 21। और अभी ना बच्चे आ गए हैं, खाना वाना खा के सो गए हैं। मैं भी सो गई थी। मैं सोती हूँ ना तभी उन लोग भी सोते हैं, नहीं तो मैं अगर ना सोना तो उन लोग भी नहीं सोते हैं। तो मुझे लगता है कि सुबह का उठे हुए हैं। और फिर जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि आज ही से रक्षाबंधन शुरू हो गया है, लेकिन आज नहीं मनाएंगे क्योंकि भद्रा नक्षत्र में पड़ रहा है। तो कल है सुबह सात बजे का मुहूर्त, तो फिर सुबह जल्दी ही उठाना होगा बच्चों को, नहा धो के रेडी हो जाएंगे, मतलब छः बजे उठेंगे तभी तो जल्दी कर पाएंगे। तो इसलिए भी मैं सुला दी कि नींद पूरी हो जाएगी ना तो सुबह उठने में, मतलब सुबह जल्दी उठ जाएंगे, नाटक नहीं करेंगे। और अगर नींद नहीं पूरी होती है ना तो फिर उठने में तो बहुत ही नाटक करते हैं। जैसे कभी स्कूल से आए मैं नहीं सुलाई, और रात में उन लोग का वही टाइम है ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे ही सोना, चाहे दिन में सोए चाहे ना सोए। इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि दोपहर में थोड़ा रेस्ट ले लें। और गाइज़ आजकल ना जैसे आप लोग भी रक्षाबंधन में थोड़ा सा मिठाइयों को लेके सतर्क रहिएगा, क्योंकि मिठाइयों की बहुत ज़्यादा बिक्री होती है, तो वो लोग क्या करेंगे ना कि सब चीज़ में थोड़ा सा मिलावट तो ज़रूर करते हैं, मिठाइयों में भी खोए के नाम पे, सबके नाम पे। तो और कोशिश करिए ना कि ज़्यादा कम से कम आप मिठाइयाँ लें और लें तो मतलब रिप्यूटेड अच्छी शॉप से ही लें जहाँ का मतलब फेमस है या आप जानते हैं कि वहाँ की अच्छी ही होती है, या कोशिश करिए कि घर में बना लें तो बहुत ही अच्छा है। मैं तो घर में ही बनाने वाली हूँ, तो वही मैं सोच रही हूँ अब मैं जाऊँ। मैं सोची कि आज व्लॉग नहीं डालते हैं, लेकिन फिर लगा ना कि डाल देते हैं। ये सब जो आज की प्रिपरेशन है और कल का ना वो कल के व्लॉग में आएगा। तो इस तरह ज़्यादा लंबा भी व्लॉग नहीं होता है। मैं ज़्यादा लंबे व्लॉग्स तो बनाती नहीं हूँ गाइस, क्योंकि बहुत ऐसे काम होते हैं ना गाइस कि आप हमेशा रिकॉर्ड नहीं कर सकते, तो इसीलिए मैं झटपट करने, जैसे सुबह का ही मैं अधिकतर रिकॉर्ड नहीं कर पाती हूँ, क्योंकि उस समय इतना हेक्टिक शेड्यूल हो जाता है, इतना हेक्टिक होता है ना, बच्चों को झटझट कभी किचन में है दौड़ के बेडरूम में जगा रहे हैं, कभी तैयार कर रहे हैं, कभी कुछ कर रहे हैं, तो नहीं रिकॉर्ड बन हो पाता है। तो इसीलिए मैं नहीं, बहुत कुछ नहीं रिकॉर्ड कर पाती हूँ। वैसे अब धीरे धीरे कोशिश करूँगी कि सब कवर करूँ। तो गाइज़ इस व्लॉग को भी यहीं एंड कर देते हैं और आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हाँ, आप लोग मुझे Facebook और Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। मैं अपनी आईडी ना डिस्क्रिप्शन में लिंक कर दूँगी, तो आप लोग वहाँ से फॉलो कर सकते हैं। और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, और आप सभी को हैप्पी रक्षाबंधन गाइस, और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय, अपना ध्यान रखिएगा।